बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to literatureonline. आज का टॉपिक है एक short story आज हम करेंगे, nadine Gordimer की स्टोरी है जिसका नाम है Once Upon a Time। तो ये स्टोरी इसने short story लिखी थी 1989 में, ठीक है। अब मैं इसको सबसे पहले आपको इसका background बता दूंगी और फिर इसकी स्टोरी आपको बताऊंगी। तो background इस स्टोरी का है कि ये एंटी अपार्थाइड मूवमेंट थी जो 1948 से 1990 के दरमियान रही है ये मूवमेंट। ये मूवमेंट बेसिकली जो ब्लैक साउथ अफ्रीकन्स थे उन्होंने अपने राइट्स के लिए ये मूवमेंट चलाई थी। क्यों चलाई थी? क्योंकि एक वाक़या हुआ था जिसका नाम है Sophia Town Renaissance. Sophia Town Renaissance basically ये वाक़या, ये इंसिडेंट ऐसे हुआ, ये रेनेसेंस इस तरह से आई कि सोफिया टाउन एक एरिया था, एक सबब था साउथ अफ्रीका में, जोहान्सबर्ग में, ठीक है। वहाँ पे जो है ये ब्लैक अफ्रीकन्स रहते थे। अब वहाँ पे क्या हुआ कि वाइट कॉलोनी बनी फॉर वाइट पीपल ओनली, ठीक है, वो बिल्कुल पास बनी सोफिया टाउन के। और 1944 में उन वाइट पीपल ने ये फील किया कि हम लोग, क्योंकि हम लोग यहाँ से कॉलोनी हमारी बड़ी हो रही है और ये बिल्कुल उन ब्लैक लोगों के साथ मिलती जा रही है, सोफिया टाउन के साथ एडजस्टेंट हो रही है, तो उन्होंने कहा कि हमें इनको बाहर निकाल के फेंक देना चाहिए, वाइट और ब्लैक जो मिक्स्ड रेसेस हैं ये इकट्ठे नहीं रह सकती हैं, इन पे हक सिर्फ इस एरिया पे वाइट है, वाइट को सुपीरियर समझा जाता था कि हम ही रह सकते हैं, यहाँ पे मिक्स्ड रेसेस नहीं रह सकती या कलर्ड पीपल नहीं रह सकते, ठीक है। 1944 से उन्होंने इसकी, इस पे वर्कआउट करना शुरू किया, वाइट कॉलोनी जो बनी थी साथ में, ठीक है, उन लोगों ने। और 1948 में जब नेशनल पार्टी जीत गई तो नेशनल पार्टी के जीतने पे इन्होंने ये बिल्कुल एक लॉ बना दिया कि यहाँ से सारे ब्लैक्स को उठाकर फेंक दिया जाएगा, कि यहाँ से बिल्कुल दूर फेंक दिया जाएगा। तो उन्होंने क्या किया, वो जो मिक्स्ड रेसेस थी उन लोगों को वहाँ से निकाल दिया सोफिया टाउन से, ठीक है, और उनको निकाल के दूर फेंक दिया। और वहाँ पे वो सिर्फ वाइट पीपल के लिए कि ये जगह मखसूस हो गई, वो स्पेसिफिक कर दी गई कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ वाइट ही रह सकते हैं, no mixed races are allowed here. और तब ये मूवमेंट चली 1948 में, जब नेशनल पार्टी ने ये लॉ बनाया तो ये मूवमेंट चली जिसका नाम था एंटी अपार्थाइड मूवमेंट, ठीक है। और इनका ये स्लोगन बनाया, जो ब्लैक पीपल थे, अफ्रीकन साउथ अफ्रीकन थे, उन्होंने ये स्लोगन बनाया वी वोंट मूव, ठीक है। 1945, 1955 में क्या हुआ कि जो पुलिसमैन थे उन वो बिल्कुल गन्स, राइफल्स और अपना सारा कुछ जो है वो इक्विपमेंट और अपने लेकर आए हैं, सारा आर्म्स लेकर आए, और उन्होंने फिर यहाँ पे अटैक किया और बच्चों, बूढ़ों, औरतों सबको जो है वो बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया और उनको मार के वहाँ से निकाल दिया और मीडोलैंड्स में भेज दिया 1955 में, ठीक है।
और ये जो जगह है इसका नाम इन्होंने रख दिया जो सोफिया टाउन को मिला के और वो नेबरिंग जो कम्युनिटी बनी थी उसको मिला के इसका नाम रख दिया Triomf, T R I O M F, Triomf नाम रख दिया इसका, ठीक है। और 1997 में जोहान्सबर्ग में जो है वो दोबारा से लोगों ने फ़ील किया, जब लोग जीते जूते हैं और उन्होंने फ़ील किया कि नहीं, ये जो जगह थी सोफिया टाउन ये बेसिकली पुअर वाइट अफ्रीकनर्स के लिए ही जगह रह गई, यहाँ पे कोई इतनी कोई हाई सोसाइटी तो आकर रही नहीं, ठीक है। जो पुअर वाइट अफ्रीकनर्स थे वो यहाँ पे रह रहे हैं, तो इस जगह का नाम दोबारा से सोफिया टाउन रख दिया गया। तो इस पूरी जो मूवमेंट जो चली, जो 1948 से 1998, 1990 तक चली, इसका नाम था सोफिया टाउन रेनेसेंस। इससे ये करती है कि जो सोफिया टाउन रेनेसेंस आई, उन ब्लैक लोगों को निकाल दिया गया और उसके क्या असरात हुए, फिर वाइट पीपल जो हैं वो किस डर से जी रहे थे और क्या सारा कुछ था, वो अब इस कहानी में आपको पता चलेगा। तो कहानी ऐसे शुरू होती है कि ये जो nadine Gordimer है, ये इसको कुछ एक लेटर मिलते हैं, उस लेटर में एक जो इसका एडवाइज़र है वो इसको, मतलब जो इसका फ़ैन होगा वो इसको एडवाइस करता है कि आप चिल्ड्रन स्टोरी क्यों नहीं लिखती हैं, तो ये मना कर देती है कि मैं नहीं लिखती चिल्ड्रन स्टोरी ना। इसको दोबारा से लेटर आता है उसी आदमी का, वो फिर इसे कहता है कि मैं एक रीसेंट बुक फेयर में गया और एक फेमस नॉवलिस्ट ने मुझे ये कहा कि that every writer ought to write at least one children story के लिखनी चाहिए, लेकिन उसने फिर ये इरादा जो उसकी एडवाइस है उसको डिनाई कर दिया कि मैं नहीं लिखती फेरी टेल या चिल्ड्रन स्टोरी मैं नहीं लिखती। उसके बाद वो सो जाती है। ये, ये अपनी कहानी में ही लिख रही है, ये कहानी है once upon a time शुरू ऐसे होती है कि वो बताती है कि मुझे इस तरह से, अ, जो है वो एडवाइस मिली, इस तरह से लेटर आया और फिर मैंने मना कर दिया, फिर उसने मुझे ये बात कही कि बुक फेयर में मिला और फिर मैंने मना कर दिया, उसके बाद मैं सो गई। जैसे ये सारी कहानी third person point of view में लिख रही है, ये आपने याद रखना है, ठीक है। ये सो जाती है और सोती तो इसकी अचानक से किसी शोर से आवाज़ उठती है, समझ नहीं पाती कि इसकी आवाज़ किस किस्म के शोर से उठी है, उठ, अ, ये खुली है, इसकी आंख खुली है, तो वो उसके वो समझती है कि कोई ना चल फिर रहा था मेरे कमरे में, ठीक है। तो ये सोचती कि पता नहीं क्या चीज़ थी। उसके बाद खैर इसे नींद तो नहीं आती, ठीक है, लेकिन ये बाद में रियलाइज़ कर लेती है कि इसका जो फ्लोर है ना, जो फ्लोर बोर्ड है इसका, वो नॉइज़ी है, उसकी कुछ क्रीकी सी आवाज़ें उस फ्लोर बोर्ड में से आती हैं इसके, ठीक है। तो इसलिए वो डर जाती है, लेकिन उसके बाद उसको नींद नहीं आती। वो इतना ज़्यादा डरी होती है कि ना तो मेरे पास गन है, ना कोई बर्गलर अलार्म है, ना कोई विंडो पेन्स हैं, तो अगर मतलब मेरे ऊपर कोई अटैक हो जाता है तो मैं किस तरह से बचूंगी। वो उसको साथ ही एक बात याद आ जाती है कि मेरे नेबर्स में ही एक औरत को डे लाइट में मर्डर कर दिया गया है, ठीक है। तो ये एक जो डॉग्स हैं, और फिर उसे याद आ जाता है कि मेरे जो साथ जो नेबर में एक विडोअर रहती है, उस विडोअर के जो डॉग्स हैं वो कितने ज़्यादा बाग करते हैं और कितने फियर्स किस्म के हैं। तो वो ये सारा कुछ सोच के ना उसको जिस तरह डर सा लगने लग जाता है, वो ऐसे डर जाती है।
फिर वो कहती है कि मेरा तो घर भी ऐसी जगह पे बना हुआ है कि यहाँ पे तो गोल्ड माइंस के चक्कर में उन्होंने नीचे से पैसेज निकाला हुआ है, केव्स बनाई हुई हैं, तो इसलिए वो पैसेज की वजह से मेरे जो घर का जो फ्लोर है वो अब नीचे से जगह हॉलो है, जैसे जो बेस है घर की वो हॉलो होगी तो इसलिए मेरा घर तो गिर भी सकता है। मतलब वो अपने आप को डर जाती है। अब इस डर के मारे जब वो सो नहीं सकती तो वो अपने आप को एक बेड टाइम स्टोरी सुनाने लग जाती है, ठीक है। वो बेड टाइम स्टोरी सुनाती है तो वो कहती है कि स्टोरी में एक हस्बैंड है, एक बहुत ही अच्छी फैमिली है, हैप्पीली एवर आफ्टर लिविंग लेने वाली जो है ना वो फैमिली है। एक हस्बैंड है, एक वाइफ है, उनका एक बेटा है और उनके ट्रस्ट वर्दी गार्डनर है। याद रखना है, ट्रस्ट वर्दी उसने वर्ड यूज़ किया गार्डनर और हाउसमेट के लिए। कार है, कारवान है और स्विमिंग पूल है, ठीक है। और वाइज ओल्ड विच कहा गया है हस्बैंड की मदर को। तो हस्बैंड की मदर जो है वो उनको कहती है कि तुम लोग सारी जो है, क्योंकि हालात अच्छे नहीं हैं तो तुम लोग अपना सारा जो नेसेसरी मेजर्स हैं अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए तुम लोग वो ले लो। इसीलिए वो क्या करते हैं, उन सारी नेसेसरी मेजर्स को पूरा करने के लिए वो मेडिकल बेनिफिट सोसाइटी को ज्वाइन करते हैं and they license everything, even their family dog, they license their family dog and they buy insurance for them, ठीक है। सारी इंश्योरेंस पॉलिसीज लेते थे, ले लेते हैं। नेबरहुड वॉच ऑर्गेनाइजेशन को भी वो ज्वाइन कर लेते हैं। पहले वो मेडिकल बेनिफिट सोसाइटी को ज्वाइन करते हैं, देन वो नेबरहुड वॉच ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करते हैं, ठीक है। That gives them a plaque, metal plate देते हैं वो for the gate of their home, ठीक है। जो प्लेक, जो प्लेक इस पे जो है ये मेटल प्लेट है जो गेट पे लगनी है, ठीक है। इसके ऊपर प्लेट के ऊपर लिखा हुआ है यू हैव बीन वॉर्न्ड, ठीक है। और जो ओल्ड वाइज विच है, ओल्ड विच है, वाइज ओल्ड विच है, जो ग्रैंड मदर है, वो इनको एडवाइस करती है, वो कहती है not to take anyone off the street, ठीक है, कि मतलब गली में से किसी को अंदर मत आने देना। अब वो जो ब्लैक अफ्रीकन थे वो बेचारे इधर उधर घूम रहे हैं, वो इनको ये लोग कहीं आने भी नहीं देते थे, ना जॉब्स देते थे। हालांकि इनके घर में जो काम करते थे वो भी ब्लैक होते थे, लेकिन वो उन्हें ये ट्रस्ट वर्दी कहते थे, ठीक है। ये इंश्योर करवा लेते हैं अपनी हर हर चीज़, but it is not possible to insure the house, swimming pool, car against the riot damage. मतलब वो हर चीज़ को तो इंश्योर करवा लेंगे, लेकिन अगर कोई रायोट डैमेज हुआ, जैसे फ्लड से करवा लेंगे, कोई अर्थक्वेक आ जाता है उसकी भी इंश्योरेंस थी, लेकिन रायोट डैमेज की कोई इंश्योरेंस नहीं थी उनके स्विमिंग पूल, घर या कार के लिए। They were afraid of the people of another colour, another colour use किया गया यहाँ पे ब्लैक पीपल को कहने के लिए, ठीक है। Who live in another part of the city, though these people were not allowed to enter into the protective suburb. हालांकि ये लोग बेचारे प्रोटेक्टिव सबब में आ भी नहीं सकते थे, लेकिन इन्होंने क्योंकि उनको उनके ही घरों से निकाल के बाहर फेंका था तो ये फिर भी उनसे खौफजदा थे, क्योंकि वो लोग जो थे जो यहाँ पे आके क्राइम करते थे वो बेचारे वो थे जो एडिक्ट्स थे, ठीक है, जो स्मगलर, स्मगलर्स तो नहीं कह सकते, जो बेचारे एडिक्ट थे, ठीक है। उनकी मिजरेबल कंडीशन थी, वो और क्या करें, वो यहाँ से क्या लेकर जाया करते थे, वो यहाँ से सिर्फ टीवी लेके चले गए, कपड़े लेके चले गए, खाने पीने की चीज़ें लेके चले गए, कैसेट्स वगैरह लेकर चले गए, वो इस तरह की चीज़ें उठा कर ले जाते थे।
वाइफ जो है वो बड़ी अच्छी आदत की दिखाई हुई थी, तो वो बेचारी जो है ना वो जैसे अगर अपने घर से किसी को भूखा नहीं जाने दिया करती थी, ठीक है। तो उसके बारे में कहा गया कि वो बड़ी अच्छी किस्म की खातून थी, ठीक है। और the wife could never see anyone go hungry, वो जो भी उधर आता था उसको टी और ब्रेड दिया करती थी बाहर, ठीक है। लेकिन वो बहुत ज़्यादा डरी भी हुई थी कि हम पे अगर कोई अटैक कर देता है तो हम क्या करेंगे। तो हस्बैंड उसे कहता है कि नहीं, there is police, there are soldiers, there is tear gas and guns to keep us protected, ठीक है। तो ये जो सारे जो रायोट्स थे, केओस था, क्राइम था, वॉयलेंस था, इसकी वजह से जो एटमॉस्फेयर है वो बहुत ज़्यादा फियरफुल हो गया था, ठीक है। सोशल सिनेरियो जो है वो बहुत ज़्यादा मिजरेबल हो गया था। पुलिस जो थी वो आ, उनको मार रही थी, बच्चों को स्कूल जाते हुए बच्चों को शॉर्ट कर रही थी, मतलब छोटे बच्चों को भी तक को मार देती थी पुलिस, इतने वो ज़्यादा इनसेंसिटिव हो चुके थे कि वो उन ब्लैक बच्चों को भी मार रहे थे, ठीक है। कार्स को फिर वो लोग किस तरह से वो उसके करते थे, जिस तरह हमारे इधर रायोट्स वगैरह होते हैं, आपने देखा बसों को जला देते हैं और कार्स पे पत्थर फेंकते हैं, तो बिल्कुल वही कुछ उधर हो रहा था कि बसों को जलाया जा रहा था और कार्स को फेंका जा रहा था। और ये सब कुछ रियल में है, ये स्टोरी जो है वो ये रियलिटी है। सोफिया टाउन रेनेसेंस और अपार्थाइड मूवमेंट ये रियल में हुई थी, ये सारा सीन भी रियल में हुआ था। तो वो अपनी वाइफ को काम करने के लिए और अपनी वाइफ को रिलैक्स करने के लिए वो जो फेथफुल हस्बैंड है वो क्या करता है, वो इलेक्ट्रॉनिक गेट लगवा लेता है अपने घर में। अब इस इलेक्ट्रॉनिक गेट के साथ इंटरकॉम वो लगवा लेता है, ठीक है, कि जिसने भी घर की बेल देनी है पहले उसे बताना पड़ेगा कि उस वो क्यों आया है। Tell his intention by pressing a button and speaking into the receiver relayed to the house, ठीक है, कि इंटरकॉम पे उसे बताना पड़ता था कि कौन आया है, क्यों आया है, फिर उधर से दरवाज़ा खुलता था तो ये अंदर जा सकते थे, ठीक है। अब सबब में एक ये हुआ, उसी सबब में एक ये हुआ, एक ट्रस्टेड हाउसमेट को बांध कर उसको कबर्ड में बंद करके उन लोगों ने उसके मुंह जो है वो बांध दिया, उसको भी बांध दिया, मुंह को बंद कर दिया, ठीक है। और जो थीव्स थे उन्होंने हर चीज़ घर की चोरी कर ली। तो अब इनकी जो हाउसमेट है वो बताती है कि ऐसे ऐसे एक हाउसमेट के साथ हुआ है तो मुझे तो बड़ा डर लग रहा है। हालांकि उन्होंने किसी को जानी नुकसान नहीं पहुंचाया, सिर्फ चीज़ें चोरी करके लेके गए हाउसमेट को बांध के। अब उस हाउसमेट को जो है वो डर लगा, वो कहती है कि इस इस तरह हुआ है तो मुझे तो बड़ा डर लगता है। अब उस हाउसमेट के चक्कर में ये अपने घर में मेटल बार्स जो हैं वो हर विंडो पे लगवा लेते हैं and a highly sensitive burglar alarm लगवा लेते हैं कि बर्गलर अलार्म के जो चोरी से बचाए, बर्गर बर्गलर कहते हैं चोरियों से बचने के लिए जो अलार्म लगाया जाए, ठीक है, वो लगा लेते हैं। Alarm is set off from the slightest movement even from the family's cat. अब वो जो बच्चे की जो कैट होती है वो बेचारी भी उछलती है ना बेड के इर्द गिर्द, तो वो अलार्म इतना सेंसिटिव है कि अलार्म बजना शुरू हो जाता है। होता ये कि ये अलार्म इतना ज़्यादा बजता रहता है उस कैट की वजह से कि वो एक आदत बन जाती है, मोहल्ले वालों को भी आदत हो जाती है और घर वालों को भी आदत हो जाती है कि बिल्ली ही होगी इसीलिए अलार्म ऑन हुआ मैं, ठीक है। Intruders usually take away high fits equipment like TV, cassette players, cameras, radios, jewellery and clothes. Insurance company pay no compensation for a single thing. The intruders are usually drunkards and beggars, ठीक है, जो ड्रंकर और बैगर्स होते थे, बैगर्स होते थे वही ये चीज़ें चोरी करने आते होते थे। Their presence spoiled the beauty of suburb, और उनकी वजह से इनकी जो सबब थी उसकी ब्यूटी ख़राब हो रही थी।
अब इनसे बचने के लिए जो ओल्ड विच है वो कहती है, वाइज ओल्ड विच जो ग्रैंड मदर है वो इनको पैसे देती है बर्थडे पे, सॉरी ये क्रिसमस प्रेजेंट देती है वो, ठीक है, वाइज ओल्ड विच। वो कहती है कि वो वॉल्स इनकी बड़ी करवा देते हैं, वॉल्स बड़ी करवा देते हैं, और अपने बेटे को और डॉटर, मतलब बेटे और डॉटर इन लॉ के लिए उसका गिफ्ट है to hire the walls and to give, और वो अपने जो, अ, उसका पोता होता है लाइक द ग्रैंड सन, उसको वो देती है एक स्पेसमैन आउटफिट और एक बुक ऑफ फेरी टेल्स देती है, ठीक है। अब इंट्रूजन्स जो हैं वो इन बर्गलर्स और, अ, ड्रंकर्ड्स की ज़्यादा हो जाती हैं, और यहाँ पे जो रेस्टलेसनेस और डिस्टर्बेंस इनके सबब में कुछ ज़्यादा ही हो जाती है, ठीक है। At last they select a device which is the ugliest but secure. अब उनको एट द एंड क्या करना पड़ता है, पहले वो इलेक्ट्रॉनिक गेट इंस्टॉल करवाते हैं, उसके बाद अब उन्होंने दीवारें बड़ी करवा ली हैं, ठीक है। अब वो एक बिल्कुल फियर्स किस्म की जो है वो अपनी कहते हैं ना अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारने वाला हाल है, अब जो वो डिवाइस लगवाएंगे। अब वो जो दीवारें बड़ी करवाई थी उस दीवारों की बिल्कुल ऊंचाई पे जाके जो है वो एक वो एक जो है वो लगवा रहे हैं। It consist of a continuous coil of stiff and shining metal serrated into jagged blades. वो जो ब्लेड्स वाली जो एक कॉइल होती है वो लगा लेते हैं, जिस तरह हमारे वो ऊपर लगी हुई होती है ना चोरों से बचने के लिए घरों के ऊपर लगाई हुई होती है उन्होंने, तो वो लगवा लेते हैं। There is no way of climbing it और to get through its tunnel without getting entangled. वो इतनी बुरी वो कॉइल बनाई हुई होती है जिस तरह स्पायरल सा होता है कि कोई भी उसके अंदर फंसे बगैर उससे निकल नहीं सकता, मतलब जो भी उसके वो टच करेगा वो उसमें फंस के रह जाएगा, ठीक है, इंटेंगल्ड हो जाएगा। Only a struggle bloodier and bloodier, deeper and sharper, hooking and tearing of flesh. उफ, कि एक वो स्ट्रगल रह जाती है जिसमें खून ही खून बहेगा, बहुत ही डीपर एंड शार्पर, क्योंकि वो ब्लेड्स हैं वो आपको अंदर तक काट देंगे। Hooking and tearing of flesh मतलब वो टुकड़े टुकड़े कर देंगे, वो उसको बिल्कुल ख़त्म कर देंगे, चीर फाड़ देंगे। होता यह है कि one evening the mother reads to the little boy to sleep with a fairy tale about a prince who climbs through a thicket of thorns to bring Sleeping Beauty back to life. आय हाय, माँ अपने बच्चे को कहानी सुनाती है अब के ना एक प्रिंस की कहानी सुनाती है जो एक, अ, कांटों भरी जो एक, मतलब एक जो हर्डल है उसको चढ़ता है, वो ऊपर चढ़ता है और अपनी स्लीपिंग ब्यूटी को बचाने के लिए, उसको वापस ज़िंदा करने के लिए वो कांटों से गुजरता है, ठीक है, वो उसके ऊपर चढ़ता है दीवार के। नेक्स्ट डे बच्चा क्या करता है, वो कहता है razor jagged shards on wall, वो अपनी दीवार पे देखता है, वो कहता है ये तो बिल्कुल वैसी ही, मतलब ये थॉर्न्स और वो जैसे उसके उसने इमेजिन किया होगा ना कि प्रिंस ने किस तरह से किस हर्डल्स में जाकर बचाया होगा स्लीपिंग ब्यूटी को, तो वो कहता है मेरे भी जो है वो यही लगी हुई है दीवार पे, रेजर जैक्ड शार्ड्स लगी हुई हैं, ठीक है। This resemble the thicket of thorns and pretends to be the prince, और वो प्रिंस बनने की कोशिश करता है, प्रिटेंड करता है। He drags a ladder to wall, shining coil tunnel was wide enough for a boy to creep in. अब वो क्या करता है कि वो एक लैडर जो सीढ़ी होती है उस सीढ़ी को उस दीवार के पास लेकर जाता है और उसके ऊपर चढ़ जाता है, क्योंकि वो चमक रही थी शाइनिंग कॉइल जो टनल है, जो वो ब्लेड्स हैं कॉइल, उसके अंदर वो चला जाता है। And was wide enough for a boy to creep in with the first fixing of its razor teeth in his knees.
अब जब वो इसके अंदर जाता है तो वो उसके जो घुटनों में वो जो ब्लेड्स हैं वो फंस जाते हैं, ठीक है। He screams, struggles hard into its tangle, he becomes further trapped in coil of metallic shards. वो जितना उससे बचने की कोशिश करता है वो बच्चा उतना ही उसके अंदर जो है वो फंस जाता है, उसके अंदर वो इंटेंगल्ड होता रहता है, ठीक है। The bleeding mass of little boy is backed out of security coil with saws, wire cutters, choppers, and they carry it into the house with the cat sets off the alarm. अब वो बच्चा जो है उसको कैसे निकाला जाता है? सॉज मतलब ये जो कटर्स के साथ निकाल के, चॉपर्स, कटर्स और सॉस के साथ निकाल के उस सिक्योरिटी कॉयल में से उस बच्चे को निकाला जाता है। ब्लीडिंग मैस मतलब वो बच्चा ख़त्म हो गया, सिर्फ उसके जो ब्लड क्लॉट्स पड़े हुए हैं वहाँ पे, जिस तरह उसके पीसेस पड़े हैं उस तरह से निकाला जाता है। While the cat sets off the alarm, जबकि कैट जो है वो अलार्म सेट ऑफ करती है, मतलब कैट ऊपर नीचे हुई होगी तो अलार्म बजा होगा और वो सारा कुछ चल पड़ा और वो आवाज़ नहीं आई बच्चे के चीखने चिल्लाने की, और वो फिर वो अलार्म बंद हुआ और फिर वो बच्चे को वहाँ से निकाला गया। मतलब अपने पैर पे खुद कुल्हाड़ी मारी उन्होंने इस तरह की कि कोई आपको नुकसान तो नहीं पहुँचा रहा था। तो इसके जो themes होते हैं, जो बेसिक इसका जो मेन थीम है इस सारी चीज़ में, वो है सेल्फ डिस्ट्रक्शन थ्रू फियर, ठीक है। दूसरा इसका थीम है विक्टिम ऑफ सेल्फ सिक्योरिटी, ठीक है। और तीसरा इसका थीम होगा फियर ऑफ अननोन, ठीक है। और चौथा इसका थीम होगा sense of insecurity attached to modern world, ठीक है। ये इसके कुछ themes हैं जो इसमें हैं। और जो कैट है वो कैट जो है वो बैड फॉर्चून की सिंबल है, क्योंकि ब्लैक कैट हम लोग वैसे भी पढ़ते रहते हैं, ब्लैक फजूल सी बात है, लेकिन ब्लैक इस जो कहानी है इसमें black cat is the fortune, bad fortune, ठीक है, symbolises bad luck and bad fortune. और जो वाइज ओल्ड विच है वो भी जो इसमें अगर आ जाता है कि आपको एक फेरी टेल एलिमेंट इसमें क्या है, तो कहानी शुरू वंस अपॉन, कहानी का नाम ही Once upon a Time है, जो कि।